प्रजीव जी मैं आपके पास आप आ रहा हूं एक चीज यह बताई क्योंकि यह जो एक हिमाचल में कहा जा रहा है कि कॉंग्रेस की अभी बड़त है जैसा है फाइनल तो आख तारीक को पता लगेगा अगर गुजरात का यहां पर जो बीजेपी का खास करके जो प्रधानमित्री मोधी ने जो बागी को फोन किया वो चीज जो है वो बहुत अगेंस्ट गई है कोशिश तो बीजेपी ने की कि उसको फेवर में ला जाए लेकिन वो काफी अगेंस्ट गई हो बात और दूसरी बात देखिए प्रधानमित्री मोधी से जादा यहां पर स्टेक पे है जेपी नड़्डा की साख राष्ट्री अध्यक्ष है और राष्ट्री अध्यक्ष अ कॉंग्रेस की सरकार बन रही है मैं एक्चुल में इस चीज से भी सहमत नहीं हूँ कि बराबर बराबर या कांटे की टकर है या कॉंग्रेस को स्लाइट है जब मुझे लगता है गैप रहेगा लेकि गैप रहेगा तकरीबन दस सीट कर दस से बारा सीट का गैप रहेगा और इस गैप के साथ comfortably Congress जो है बनानी चीए Congress को सरकार क्योंकि इस वक्त जितनी चीजें महजुदा सरकार के खिलाफ है खास करके बीजेपी के खिलाफ उतने मुद्दे अगर बुनाने में Congress नाकामियाब रहती है उसके बावजूद भी बहुत छोटे से margin से अगर सरकार बनाती है या नहीं बना पाती तो it's a complete failure of organization यहाँ पर जो स्टेट में है सिरफ Congress के साथ disadvantage इस पार यह था कि वीरभदर सिंग उनके साथ नहीं थे माइनस वीरभदर सिंग जो है यह इस पार चुना हुआ है Congress का यहाँ पर पहली बार वह एक जरूर घाटा हुआ Congress को बाकी सारी चीज़ां के फेवर के थे वह OPS का मुद्धा हो चाए से पागवानों का मुद्धा हो चाए अगनी वीर का मुद्धा हो अब आलम यह है देखिए मुझे सबसे आदा Congress से कहा problem आती है प्राब्लम वहां आती है अभी एक्जिट पोल तक नहीं हुए ना कुई नितिज़े आये Congress के छे नेता दिल्ली में जाके CM के लिए लाविंग करने लग गये CM कुर्सी के लिए और एक तो यह ख़बर भी आई कि जो मौझुदा अध्यक्ष है पार्टी अध्यक्ष है पर वह और उनके बेटे राहूल गांदी की भारत जोड़ो यात्रा में गए और वहां पर शपत ग्रेंड समारों के लिए उनको इन्वा पुड़ाने का तो यह चीज़ें को सोचनी चाहिए लेकिन ब्रही बात इस चुनाओं की हिमाचल में मैं यह मानता हूं कि कुछ लोग यह भी कह रहे हैं बहुत सारे लोग इनफेक्ट यह कह रहे हैं कि जो इंडिपेंडेंट आएंगे उनके हाथ में बाजी रहेगी तो सर सानते हैं मुझे बहुत सारे कॉंगरेशन ने कहा कि हमें मिनिमूम 40 सीट्स चाहिए ताकि जो सीम की कुर्सी पर बैटे वो निश्चिंद हो थोड़े दिन के लिए कि कहा मेरी सरकार रहेगी लेकिन यह है कि जैराम ठाकुर के नाम पे बिल्कुल चुनाओं नहीं लड़ा जो हैं आके मुख्यमंत्री है वह भी लोगों के उनमें एक मैसेज गया कि जब आपने पांच साल इसको चीप मिनिस्टर रखा और कह रहे हैं कि हम जीतेंगे तो भी यही चीप मिनिस्टर बनेंगे जब आप उनके नाम पे चुनाओं नहीं लड़ रहे पोस्टर में वह कह सब्सक्राइब करें लेकिन जो कॉंगरेस का वोटर है और खासकर कि इस बार का जो वोटर है वो है इंप्लोई इंप्लोई यहां सेंट्रल गवर्मेंट आइदर आर्मी और स्टेट गवर्मेंट सब इलाके में गया हूं तक्रीवन 14-15 लाख वोटर है हर एक के साथ अगर उसके तीन घर के वोट डोड़े तो पंतालीस लाख वोट हो जाता है वो डरता है कि वह टार्गेट नहीं आना चाता है इसलिए वो शांत रहता है इसलिए उसने कुछ नहीं बोला वोट करता है और जो मैंने इशू गिना है आपको इन इशू के अधार पे कॉंग्रेस को गया है तो इसलिए पुझे लगता है यहाँ ज्यादा मुश्किल नहीं है कॉंग्रेस के लिए एक्जिट पोल्स जो भी कहें मेरे हिसाब से कंफर्टेबल बनानी चीए यहाँ पर रही बात गुजरात की गुजरात की भी जैसे अमीदा जी ने कहा कि डेड़ सो सीट तक द चाहिए मेरे हिसाब से बीजेपी 110 और 120 के बीच में रहनी चाहिए कॉंग्रेस 50-60 के बीच रहनी चाहिए क्या यह जो पूरा चुनाव है यह ब्रैंड मोदी के ऊपर भी एक तरह से रिपरेंडम है क्योंकि मोदी जी ने अपने को बहुत ज्यादा हिस्सा में कमिट करके कि वेस्ट बंगॉल के ऐलेक्शन के बाद ऐसा कहा जया था कि उनको बहुत सामने नहीं लाया जाएगा लेकिन यह एलेक्शन में तो उन्होंने धुआधार अपने को अपने को ही वो बनाया है पती देखिया अनन जी इसमें एक बार तो बिल्कुल साफ है यह जो तीनों चु सीट बचा अपनी सरकार बचाती है तो यह माना जाएगा ना उसको कि उन्होंने बचाई है ना कि अपनी सरकार वापिस ली है या कॉंग्रेस को हराया है या चीनी है और आम आद्मी पार्टी के लिए भी देखिए अगर मोटा-्मोटा देखा जाया तो उसके पास भी सब नहीं हो पाता वो उसको मिल जाएगा तो इसलिए ये तो तैय है कि जो आपने बात कहीं कि अगर एक भी स्टेट हारती है बीजेपी या लेकि ये पाट अधर in cash में और स्टेट करती है और अगर अगर अपको एगस्टेट पर चेह करती है क्योंकि ये बायन ने दिया रही से और पार की य शीटे सीटे तरफ रीजथ हो जाते हैं आगर आपकी सरकार नहीं बन पाती है और गुजरात में अगर आप पिछली बार की टैली तक भी अगर अटक गए तो वहाँ तो आप समझें कि वहाँ पूरी सरकार की फजियत है, पूरी पार्टी की फजियत है, अगर आपने उस टेली को इंप्रूब नहीं किया, माल लिया कि आपने सरकार बना लिए, लेकिने कहीं गलतिस, उसी टेली के आसपास रह गए, और MCD में तो आ को है, कॉंग्रेस के पास सिर्फ जीतने को जीतने को खारने के लिए कुछ है निए उसके पास, तो साख तो दावाँ पर प्रदानमंत्री की है, जी, नहीं, मैं इसलिए, मैं एक और चीज़ प्रदीब जी आपको से पूछनू, और फिर अमता जी से पूछनूँगा, ये पिछली बात 99 सीट जीती थी बीजेपी 2017 में, लेकिन जब ये एलेक्शन अभी एनॉंस हुए, तब तक वो तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के वो कराके 112 सीट थी, बीजेपी की जो हाउस डिजॉल्व हुआ है तो 112 सीट थी, तो मोधी जी को 112 सीट पार करनी मेरे मैंने दो चीजें गुजरात में बड़ी साफ देखी दो दिनुक अंदर एक तो यह कि लोग मुझे मिले अपने खुशाली भाई साब या अमिता जी इसको ज्यादा जोशनी डाल पाएं कि मुझे जो लोग मिले उनका ये कहना था कि जो बीजेपी को वोट देगा वो जन्हां करते हैं कि फिर नजरों में आ जाएंगे इसलिए पहली प्रैयरिटी उनकी ये थी कि हम वोट देने जाएंगे इने अगर दूसरी प्रैयरिटी ये तकड़ जाएंगे भी कोईने कोई साथ में बीजेपी का होगा आदमी तो मजबूरी में हमें डालना पड़ सकता है बीजेपी को यह उनका कहना था दूसरी चीज मुझे यह समझ में आई थी कि वहाँ पर भाए खुक और क्रुक कह लें आप चाहिए जैसे मर्जी कहले जी देखिए कॉंग्रेस ने वहाँ कॉंग्रेस के साथ एक डिसाडवांटेज यह दिखा मुझे कि वह लेट मोमेंटम पकड़ा अगर वह कहीं एक महीना पहले वह मोमेंटम पकड़ लेती तो अभी तो इस टम अभी मोझी जी को जितने वहाँ दिन लगाने पड़े में रिखाल से दोसों कुछ उन्होंने सभाएं और टोडल किया होगा तो शायद उन्हें उससे भी ज्यादा करना पड़ था क कॉंग्रेस ने थोड़ा सा मोमेंटम लेट पकड़ा और तीसरी बात यहीं कि जो आम आदमी पार्टी का नुकसान है वो सब को मालूम है कि वो नुकसान सिरफ कॉंग्रेस को है और अगर आम आदमी पार्टी ने कहीं हीमाचल में जोर लगा लिया होता तो यहां भी कॉंग जो परवल परताब ची ने या जो किसी ने खही थी बात की वो ऐसा लगता है कि कुछ तो हुई है कि आपने यहां डेमेज कर लिया है कॉंग्रेस को अब आप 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 जाके दिल्ली संबाली है हम यहां सवाल पे हैं